तो जी हाँ दोस्तों, MarksansPharma की जो बाईबैक की खबरें लगातार न्यूज़ में चल रही थी, उसका कल यानी कि 8 तारीख को कंपनी ने जो कह सकते हैं आप फाइलिंग की है बीएसई में, उसमें बताया है कि उनका बाईबैक को लेकर के प्लान किया है। इससे पहले दोस्तों मैंने वीडियो इसलिए नहीं बनाया इसके ऊपर, इस इस स्टॉक के ऊपर, क्योंकि मैं चाह रहा था कि पहले सब कुछ एकदम क्लियर हो जाए कि भाई कंपनी बाईबैक किस प्राइस में ला रही है, किस डेट एक्स डेट होगी, कितना परसेंटेज आप अप्लाई कर सकते हो आपके जो भी आपके पास स्टॉक है, और क्या कह लीजिए इस बाईबैक में हमें निवेश करना चाहिए या नहीं चाहिए। ये प्राइस जब वो डिसाइड हो जाएगा उसके बाद मुझे लगा बात करना ज़्यादा सही होगा। कोई भी स्पेकुलेशन मैं आपको बता देता हाँ भी बाईबैक आ रहा है, इतने रुपए में आ रहा है, मैं 60 बोल सकता था, 65, 70, क्योंकि कई कमेंट्स आ रहे थे मुझे 75 रुपए के, 70 रुपए के, इस प्रकार कही जा रही थी। लेकिन मैंने कह लीजिए अवॉइड इसलिए किया इसमें वीडियो बनाना, मैं पहले क्लैरिटी चाहता था। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है AmitabhMishra और आज बात करने वाला हूं MarksansPharma के बाईबैक शेयर के ऊपर। तो देखिए, सबसे पहले बात करता हूं मैं कि MarksansPharma का बाईबैक जो आ रहा है उसका शेयर प्राइस क्या है। देखिए, कई लोग बहुत बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हैं। कंपनी ने जो प्राइस तय किया है दोस्तों, कंपनी ने जो मैक्सिमम प्राइस तय किया है वो है 60 रुपये का दोस्तों। जी हाँ, कंपनी का मानना है कि 60 रुपीज़ में वो ये बाईबैक लाएगी। निवेशकों को बहुत ज़्यादा निराशा हाथ लगी है। कई निवेशक 70 रुपये, कई निवेशक 65 रुपये की बातें कर रहे थे, कम से कम इतना कंपनी को लाना था। और मुझे लगता है बाज़ार को ना 70-75 के आसपास का अंदेशा था और बाज़ार ने इसीलिए एक ज़बरदस्त तेज़ी दिखाई थी। मुझे लगता है जब ये स्टॉक खुलेगा यानी कि मंडे को, शायद मैं शायद यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि देखिए बाज़ार शेयर प्राइस किस तरह मूव करेंगे ये किसी को नहीं पता। बाज़ार थोड़ा सा डिसअपॉइंट होगा मुझे लगता है, थोड़ी सी गिरावट या एक सेटबैक शेयर प्राइस में देखने को मिल सकती है, क्योंकि निवेशक 60 रुपए से तो काफ़ी ऊपर का कह सकते हैं एस्टिमेट लगा रहे थे। तो ये बात होती है किस चीज़ की दोस्तों कि प्राइस क्या है। अब भाई एक्स डेट क्या है, तो देखिए एक्स डेट के बारे में कोई भी बात नहीं की गई है। एक्स डेट जब भी जब ये जो नोटिफिकेशन निकल के आई इसमें कहीं भी एक्स डेट का आप कह ले सकते हैं कि मेंशन नहीं था। तो आगे चल के हो सकता है कंपनी इस बात को क्लैरिफाई करे कि भाई कौन सी एक्स डेट चूज की गई है, ठीक है। तीसरा, भाई आप कितना इसमें अप्लाई कर सकते हो, कितना परसेंटेज। तो दोस्तों ये लगभग आप कह सकते हैं 6% के आसपास होगा, एग्जैक्टली 5.79% लिखा है, बट आप अप्रॉक्सीमेटली 6% ले सकते हो। मतलब यदि आपके पास 100 स्टॉक है, आप 6 होगा आपका अप्लाई कर सकते हैं, 200 है 12 हो सकते हैं। इस प्रकार से 6% जो भी आपका स्टॉक है उसका आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
तो भाई ये जो इस प्रकार का हो रहा है कि भाई ये जो आया है बाई बैक, क्या इसका प्राइस ठीक है? देखिए पर्सनली मैं आपको बताऊं, मुझे ठीक लगता है, मुझे कोई परेशानी नहीं है। करंटली पचास रुपये का स्टॉक ट्रेड कर रहा है, आपको बीस परसेंट के आपको ये प्रीमियम में मिल रहा है, कहाँ ख़राब है ये, ठीक है। और सिक्स परसेंट देखिए आपके पास स्टॉक है, आप बीस परसेंट का प्रीमियम कमा लेंगे, विच इज़ फाइन, ठीक है। और अब मुझे आपको बता दूं कि जब ये बाईबैक हो जाएगा तो कंपनी की शेयर होल्डिंग अगर मैं आपको बताऊं तो जो प्रमोटर प्रमोटर के ग्रुप हैं उसके बाद 49.46% हो जाएगी दोस्तों पूरी। पब्लिक के पास पोस्ट बाईबैक पचास दशमलव पाँच चार प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के तमाम आप कह सकते हैं कि भाई जो परसेंटेज है शेयर के ये हो जाएंगे। और अब क्या Marksans Pharma buyback के बाद क्या करना है, तो देखिए आप समझिए, बाईबैक के जो भी डेट हो, Marksans Pharma को मैं फिर कहूँगा बहुत ज़्यादा लंबे समय तक के लिए मैं रखने के लिए स्टॉक में निवेश किया हूँ। मैंने आपसे हमेशा कहा है Marksans Pharma मैं बुलिश हूँ, शॉर्ट टर्म के हेडविंड्स मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। स्टॉक डीपली अंडर वैल्यूड है, बाईबैक के बाद अगर बड़ी गिरावट होती भी है तो भी मैं आपको बता दूं वो सिर्फ और सिर्फ एक बहुत अच्छा निवेश का मौका होगा। कंपनी का ओटीसी बिजनेस को लेकर के फोकस, कंपनी जिस तरह से जो रेगुलेटेड मार्केट है यूएस यूके, वहाँ पे फोकस करने का समय बना रही है दोस्तों। कैश रिच ये कंपनी है दोस्तों, हज़ार करोड़ से ज़्यादा इनके पास कैश रिजर्व है। और मैं हमेशा कहता हूँ कैश रिजर्व बिजनेस में निवेश करना फॉर अ लॉन्गर टर्म, वो भी इन वैल्यूएशंस में। देखिए सब चीज़ अच्छी और वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा हाई होना, उस स्टॉक से पहले या तो प्रॉफिट बुक कर लें या निकल जाए। लेकिन अगर ये सब अच्छी होने के बावजूद ये अंडर वैल्यू स्टॉक चल रहा है तो आराम आराम से इत्मीनान से हमें एक्यूमुलेट करना चाहिए, खरीदना चाहिए। और Marksans Pharma में दोस्तों इन स्तरों में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये तमाम चीज़ें क्लैरिफाई हो गई। अब देखना ही होगा क्या एग्जिट होती है और बाकी क्या आप कह सकते हैं कि जो मैनेजमेंट है वो कहती है। लेकिन मुझे पर्सनली कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाई बैक होगा, बिल्कुल अप्लाई करना, अप्लाई करना चाहिए दोस्तों। तो यदि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।